Hello student, free Indian coaching में आप सभी का स्वागत है। तो आइए आज हम लोग class 9th का साइंस का जो आपका रिवीजन टेस्ट हुआ है या फिर होने वाला है आपका, तो देखिए इसका आपको सॉल्व बताने वाले हैं इस वीडियो में, तो आप वीडियो को पूरा देखिए प्लीज़, ठीक है। यदि आप चैनल पर नए हो तो इसे साथ में सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आपको सभी revision test paper solve सहित आपको मिल सके, ठीक है। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम आपको सॉल्व बताएंगे जो आपके छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि ये सही विकल्प हो गए, सही जोड़ी हो गई, और आपके इसके बाद में रिक्त स्थान हो गए, इसके बाद में दो दो मार्क्स के क्वेश्चन हो गए। तो आप इन सभी का आपको इस वीडियो में सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। इसके बाद में आपको शेयर भी करना है वीडियो को। चलिए तो प्रश्न क्रमांक एक से स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके जो अभी रिवीजन टेस्ट चल रहे हैं ना, तो आपको अच्छे से इसको रिवीजन टेस्ट को करना है, क्योंकि आपके जो वार्षिक बोर्ड होंगे तो वो ओपन बुक एग्जाम के द्वारा नहीं लिए जाएंगे। अभी आपके क्या है कि रिवीजन टेस्ट जो कोविड नाइन्टीन की वजह से आपके ओपन बुक एग्जाम के द्वारा लिए जा रहे हैं, यानी कि पूरे कॉपी हो रही है, नकल से हो रहे हैं, ठीक है। तो आप, आप, आपको क्या करना है, इन सभी क्वेश्चन को याद करना है, क्योंकि वार्षिक में इसी में से 20 से 30% क्वेश्चन आपके रिपीट हो गए, तो आप इन सभी क्वेश्चन को याद कीजिए, ठीक है, जो कि इस रिवीजन टेस्ट में आपके दिए गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सही विकल्प देखिए, पहले कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, तो कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को, तो इसका का आंसर सही होगा, ठीक है। इसके बाद में सेकंड देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है, तो दूध से दही का बनना, ये आपका क्या कहलाता है, दूध से दही बनना रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। इसके बाद में थर्ड देखिए, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, ठीक है, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, हम ऊर्जा कहते हैं, तो इसका का आंसर सही होगा। इसके बाद में फोर्थ देखिए, त्वरण का एसआई मात्रक। देखिए यहाँ पर त्वरण का एसआई मात्रक पूछा गया है, तो यहाँ पर आपका गा आंसर सही होगा, एम एस माइनस टू की पावर, ठीक है। मीटर बटे सेकंड स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ पर मीटर बटे सेकंड नहीं दिया है, तो यदि आप मीटर बटे सेकंड लिखते हो इस प्रकार, देखिए यहाँ पर मीटर बटे सेकंड स्क्वायर, तो इसको ऊपर ले जाओगे तो एम एस माइनस टू की पावर हो जाएगी, ठीक है। इस प्रकार ये आपका ऑप्शन दिया है तो गा सही होगा, यदि ये ये ऑप्शन होता तो इसको लगा देते, ठीक है। अब देखिए फिफ्थ, निम्नलिखित में से कौन सा रोग मच्छर द्वारा संचारित नहीं होता है, तो निमोनिया है जो मच्छर के द्वारा नहीं होता है। मच्छर के द्वारा डेंगू होता है, मलेरिया होता है, मस्त मस्तिष्क ज्वर होता है, लेकिन निमोनिया नहीं होता है। ये आपका डिफरेंट है, तो यहाँ पर आप निमोनिया इसका सही आंसर लगा सकते हो, ठीक है। अब देखिए आपके सही विकल्प में रिक्त स्थान भरिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सही विकल्प से रिक्त स्थान भरिए। सोडियम का संकेत खालिस्तान होता है, तो सोडियम का संकेत आप सभी लोग जानते हो एन ए होता है, ठीक है। इसके बाद में खालिस्तान में द्वार कोशिकाएं होती हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, रंध्र। क्या होगा, रंध्र। रंध्र में द्वार कोशिकाएं होती हैं, रंध्र में द्वार कोशिकाएं होती हैं जो कि छोटे छोटे कण इस, इस प्रकार होती हैं, ठीक है। इसके बाद में देखिए वेग में परिवर्तन की दर खालिस्तान कहलाती है। तो वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? त्वरण कहलाती है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, आप सभी जानते हो। जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस होता है। इसके बाद में देखिए सही जोड़ी, तो सही जोड़ी ज़्यादा टफ नहीं है, आपसे आसान इस रिवीजन टेस्ट में पूछी गई है, लेकिन आप इनको अच्छे से कंप्लीट कीजिए क्योंकि वार्षिक में भी यही आपकी सही जोड़ी इसमें से एक या दो आ सकती हैं, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर आपका फर्स्ट दिया है न्यूटन। न्यूटन न्यूटन ने क्या दिए थे? गति के नियम दिए थे, तो इसका आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद में सेकंड देखिए कोशिका भित्ति, तो कोशिका भित्ति से हम कहते हैं पादप कोशिका। सेकंड इसका आंसर जो यहाँ पर एफ नंबर का होगा वो होगा, ठीक है। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट प्रकाश संश्लेषण, तो प्रकाश संश्लेषण है जो आपका वो क्या है, देखिए हरित लवक, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण आपका हरित लवक। इसके बाद में फोर्थ देखिए लोहे में जंग लगना, लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, इसलिए आप इसका बी आंसर लगाएंगे। इसके बाद में देखिए कोशिका की खोज, कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक चार में एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखना है, एक शब्द या फिर आप एक वाक्य में उत्तर लिख सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट दिया है आपका द्रव पदार्थ की वह अवस्था जिसमें आकार व आयतन दोनों निश्चित हों क्या कहलाती है? तो क्या कहलाते हैं? ठोस कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद में सेकंड को है क्या है, देखिए पौधे में किस ऊतक के द्वारा जल तथा खनिज का संवहन होता है? तो पौधे में पौधे में पूछा गया है पौधे में किस ऊतक के द्वारा, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो जाइलम ऊतक, फ्लोएम ऊतक, इन दोनों के द्वारा क्या होता है, द्वारा जल तथा खनिज का संवहन होता है। इसके बाद थर्ड आपका दिया है सदिश राशियां किसे कहते हैं, तो यहाँ पर आप इसकी डेफिनेशन लिख सकते हो। देखिए इस प्रकार जिसमें परिमाण व दशा समान होती है सदिश राशियां कहलाती हैं, इस प्रकार आप लिख सकते हो। इसके बाद में देखिए आगे संवेग क्या है, यहाँ पर आपको बताना है संवेग क्या है। तो संवेग की आप परिभाषा इस प्रकार लिख सकते हो। देखिए यहाँ पर द्रव्यमान गुणित वेग के गुणनफल को हम क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट देखिए प्रोटीन का संश्लेषण कोशिका में कहाँ होता है, तो प्रोटीन का राइबोसोम में होता है, ठीक है। राइबोसोम में आपका क्या होता है, संश्लेषण होता है प्रोटीन का। इसके बाद में आपको अति लघु अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि शॉर्ट टाइप में होते हैं, दो मार्क्स के पूछे जाते हैं, ठीक है, दो दो मार्क्स के। तो यहाँ पर आपसे दो दो मार्क्स के पूछे गए हैं। जैसे कि फर्स्ट आपका क्या दिया है, भौतिक परिवर्तन किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए, या फिर आपको बताना है रासायनिक परिवर्तन किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए, ठीक है। तो इसका आंसर आप आसानी से लिख सकते हो। आपके पास जो class 9th में परीक्षा अध्ययन होगी 2019 की, उसमें आपको ये सभी आंसर मिल जाएंगे, तो उसमें से आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर आपको कुछ और क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, जैसे कि देखिए प्रश्न क्रमांक पहले आप देखिए सातवां, ठीक है, वेग और चाल में अंतर, तो आपको इसी तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
दो लिखना है आपको चाल और वेग में अंतर। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप अच्छे से एक बार पढ़ लीजिए। एकांक समय में चली गई दूरी चाल कहलाती है, एकांक समय में किसी निश्चित दिशा में विस्थापन वेग कहलाता है। चाल एक अदिश राशि है, वेग एक सदिश राशि है। तो ये आप लिख सकते हो। तो इन सभी क्वेश्चनों को आप अच्छे से याद कीजिए और परीक्षा दिन में सभी क्वेश्चन दिए गए हैं। तो यदि आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से लीजिए, ठीक है। इसके बाद में आप यहाँ से लीजिए, वीडियो को रोककर स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। इसके बाद यहाँ पर फिर देखिए आगे, यहाँ पर भी आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। इसके बाद में यहाँ पर भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो ये था आपका आज का वीडियो जिसमें आपको सॉल्व बताया गया था। और एक प्रश्न क्रमांक जो 16 है इसका भी आप यहाँ पर देखिए, इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेकर रखिए इस आंसर को, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट लीजिए एक बार, ठीक है। प्रश्न क्रमांक जो 16 है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेकर रखिए, इसका आंसर है। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।